Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Rajasthan का इतिहास और संस्कृति क्लास टेंथ में चैप्टर नंबर सिक्स का ये नेक्स्ट पार्ट है, जिसमें हमने राजस्थान के दुर्ग जो हैं वह कंप्लीट कर लिए। आज हम करने वाले हैं मंदिर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, गुर्जर प्रतिहार शैली का अंतिम व सबसे भव्य मंदिर कौन सा है? गुर्जर प्रतिहार शैली का अंतिम और सबसे भव्य मंदिर कौन सा है? तो देखिए आंसर है किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, कौन सी सदी को मंदिर शिल्प का स्वर्ण काल कहा जाता है? कौन सी सदी को मंदिर शिल्प का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है ग्यारहवीं से तेरहवीं सदी। नेक्स्ट है क्वेश्चन थ्री, भूमिज शैली से बना राजस्थान का सबसे पुराना मंदिर कौन सा है? भूमिज शैली से बना राजस्थान का सबसे प्राचीन या पुराना मंदिर जो है वह कौन सा है? शेवाड़ी का जैन मंदिर, जो कि कहाँ है? पाली जिले में। ठीक है, शेवाड़ी का जैन मंदिर जो है वह राजस्थान का सबसे पुराना मंदिर है जो भूमिज शैली से बना हुआ है। इसके अलावा मैनाल का महानालेश्वर मंदिर, बारां जिले में रामगढ़ का भंडदेवरा मंदिर और बिजोलिया का उड़ेश्वर मंदिर, यह भी भूमिज शैली से ही बना हुआ है। जैन मंदिरों में सर्वाधिक प्रसिद्ध कौन सा मंदिर है? जैन मंदिरों में सबसे ज्यादा प्रसिद्ध मंदिर जो है वह है देलवाड़ा का मंदिर। ठीक है, देलवाड़ा का जो जैन मंदिर है वह सर्वाधिक प्रसिद्ध मंदिर है जैन मंदिरों में। एकलिंग जी का मंदिर कहाँ स्थित है? एकलिंग जी का मंदिर कहाँ स्थित है? यह मंदिर जो है यह उदयपुर में स्थित है। यह मंदिर कहाँ स्थित है? यह उदयपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, एकलिंग जी का मंदिर किसने बनवाया? एकलिंग जी का मंदिर जो है वह किसने बनवाया था? तो यह मेवाड़ के जो गुहिल वंश के संस्थापक भी माने जाते हैं, मेहाड़ मेवाड़ के शासक बप्पा रावल। ठीक है, तो वास्तविक संस्थापक माना जाता है बप्पा रावल को। तो और इनका वर्तमान स्वरूप जो है इस मंदिर का यह महाराणा रायमल ने दिया था। तो एकलिंग जी का मंदिर किसने बनवाया? बप्पा रावल ने बनवाया, जो कि मेवाड़ के शासक थे। मेवाड़ के राजघराने के कुल देवता कौन है? मेवाड़ के राजघराने के कुल देवता कौन है? तो कुल देवता जो है वह एकलिंग जी को ही माना जाता है। क्वेश्चन एट, किराड़ू का मंदिर कहाँ स्थित है? तो कई बार ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं। किराड़ू का मंदिर जो है वह बाड़मेर जिले में स्थित है। कहाँ स्थित है? बाड़मेर जिले में स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, किराड़ू का प्राचीन नाम क्या था? किराड़ू का प्राचीन नाम क्या था? तो नाम था किराट कूप। किराड़ू का प्राचीन नाम क्या था? किराट कूप।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, किराड़ू के मंदिरों में सबसे सुंदर मंदिर कौन सा है? किराड़ू के मंदिरों में सबसे सुंदर मंदिर कौन सा है? तो यह मंदिर जो है वह सोमेश्वर मंदिर है। ठीक है, सोमेश्वर मंदिर जो है वह किराड़ू के, के मंदिरों में सबसे सुंदर मंदिर है। किस मंदिर को राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है? तो राजस्थान का खजुराहो जो है वह कहा जाता है किराड़ू के मंदिर को। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, राजस्थान का खजुराहो किस मंदिर को कहते हैं? किराड़ू के मंदिर को। आमेर में स्थित जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण किसने करवाया? आमेर में स्थित जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो यह करवाया कछवाहा शासक मान सिंह की पत्नी कंकावती ने। कछवाहा शासक मान सिंह की पत्नी कंकावती ने अपने पुत्र जगत सिंह की स्मृति में जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण करवाया आमेर में। कछवाहा नरेश मान सिंह जगत शिरोमणि मंदिर में प्रतिष्ठित काले पत्थर की कृष्ण मूर्ति कहाँ से लेकर आए थे? तो जो मानसिंह थे वह जो काले पत्थर की कृष्ण मूर्ति है जो इस मंदिर में विराजमान है जगत शिरोमणि मंदिर में, तो वह कहाँ से लेकर आए थे? तो यह मूर्ति जो है वह चित्तौड़ से लेकर आए थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गुजरात के चालुक्य शासक भीमदेव के मंत्री बिमल शाह, इन्होंने किस जैन तीर्थकर का मंदिर बनवाया? तो गुजरात के जो चालुक्य शासक भीमदेव के मंत्री बिमल शाह ने प्रथम जैन तीर्थकर ऋषभदेव जी का मंदिर बनवाया। ठीक है, प्रथम जैन तीर्थकर कौन है? ऋषभदेव। तो इनका मंदिर बनवाया किसने बनवाया? गुजरात के चालुक्य शासक भीमदेव के मंत्री बिमल शाह ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन फिफ्टीन, बाईसवें जैन तीर्थकर नेमीनाथ का मंदिर देलवाड़ा में किसने बनवाया? बाईसवें जैन तीर्थकर नेमीनाथ का मंदिर देलवाड़ा में किसने बनवाया? तो यह वास्तुपाल और तेजपाल ने बनवाया 1230 ईस्वी में। वास्तुपाल और तेजपाल ने 1230 ईस्वी में बनवाया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, आभानेरी में स्थित हर्षद माता का मंदिर मूलतः किस देवता का मंदिर है? किस देवता का मंदिर था? आभे आभानेरी में स्थित हर्षद माता मंदिर जो है वह मूलतः किस देवता का मंदिर था? तो यह विष्णु देवता का मंदिर था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित बाडोली का शिव मंदिर किसने बनवाया? चित्तौड़गढ़ में स्थित है बाडोली का शिव मंदिर। याद रखना है बाडोली का शिव मंदिर कहाँ है? तो वह है चित्तौड़गढ़ जिले में। किसने बनवाया? यह बनवाया हूण शासक तोरमाण के पुत्र मिहिरकुल ने। हूण शासक तोरमाण के पुत्र मिहिरकुल ने यह मंदिर बनवाया। तो आज ये चैप्टर जो है वह कंप्लीट हो जाएगा, सभी मंदिर जो है वो हम कर लेंगे।
क्वेश्चन 18 है, हाड़ौती का खजुराहो के नाम से किस मंदिर को जाना जाता है? तो हाड़ौती का हाड़ौती का खजुराहो जो है वह किस मंदिर को कहते हैं? यह कहते हैं भंडदेवरा के शिव मंदिर को, जो कहाँ है? बारां जिले के रामगढ़ में स्थित है। बारां जिले के रामगढ़ में स्थित भंडदेवरा के शिव मंदिर को क्या कहते हैं? हाड़ौती का खजुराहो कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 19, रणकपुर का जैन मंदिर कहाँ स्थित है? रणकपुर का जैन मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह मंदिर पाली जिले में स्थित है। यह मंदिर कहाँ स्थित है? पाली जिले में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20, रणकपुर जैन मंदिर का निर्माण किसने करवाया? रणकपुर के जैन मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो यह मंदिर का निर्माण करवाया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, second grade में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। महाराणा कुंभा के शासनकाल में एक जैन व्यापारी था धरणी शाह। ठीक है, इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। एक जैन व्यापारी धरणी शाह ने महाराणा कुंभा के शासनकाल में रणकपुर के जैन मंदिर का निर्माण करवाया। किस मंदिर को खंभों का अजायब घर व चौमुखा मंदिर कहा जाता है? ठीक है, तो बहुत सारे खंबे हैं तो इस वजह से कहा जाता है खंभों का अजायब घर, और इसे चौमुखा मंदिर भी कहते हैं, रणकपुर का जैन मंदिर। ठीक है, रणकपुर के जैन मंदिर को क्या कहते हैं? खंभों का अजायब घर व चौमुखा मंदिर कहा जाता है। नेक्स्ट है 22 क्वेश्चन, रणकपुर का जैन मंदिर किस जैन तीर्थकर को समर्पित है? तो यह समर्पित है प्रथम जैन तीर्थकर आदिनाथ। प्रथम जैन तीर्थकर आदिनाथ। तो आदिनाथ इनको ही क्या बोलते हैं? ऋषभदेव बोलते हैं। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नंबर 23 पर, रणकपुर के जैन मंदिर को खंभों का अजायब घर कहा जाता है। ठीक है, हमने अभी ये पढ़ा था। तो ये क्यों कहा जाता है? क्योंकि यह 1444 खंभों पर टिका होने के कारण इसे क्या कहा जाता है? खंभों का अजायब घर। किस मंदिर को विमल शाही मंदिर कहा जाता है? किस मंदिर को विमल शाही मंदिर कहा जाता है? यह कहा जाता है ऋषभ देव के मंदिर को, जो कि कहाँ है? देलवाड़ा में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 25, किस मंदिर को लूणवशाही मंदिर कहा जाता है? लूणवशाही मंदिर जो है वह किसे कहा जाता है? नेमीनाथ के मंदिर को, जो कि देलवाड़ा में ही है। तो देखिए चैप्टर में एक एक पॉइंट जो है वो आपको क्वेश्चन के फॉर्मेट में मिलता है, जो कि आपको कहीं नहीं मिलेगा। ठीक है, ये चीज आप भी जानते हो कि आपको ऐसे क्वेश्चन जो है इस तरीके से बने हुए आपको कहीं भी नहीं मिलेंगे, जो कि इतने ज्यादा मेहनत से बनाए जाते हैं। तो आप इन सबको बहुत अच्छे से लर्न करेंगे।
सास बहू का मंदिर कहाँ स्थित है? ठीक है, तो जिसे सहस्त्र बाहु मंदिर भी कहा जाता है। तो यह मंदिर जो है वह उदयपुर के निकट नागदा में स्थित है। उदयपुर के पास में नागदा में स्थित है सास बहू का मंदिर। बाडोली का शिव मंदिर कहाँ स्थित है? बाडोली का शिव मंदिर कहाँ स्थित है? यह चित्तौड़गढ़ में स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 28। तो मंदिर से संबंधित सभी प्रश्न कंप्लीट होते हैं 27 क्वेश्चन में, ठीक है। 27 क्वेश्चन जो है वही निकले हैं, जो कि इन्हीं में से मंदिरों में से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। अब चलिए, अब आता है हवेलियों के बारे में प्रश्न। कहाँ की हवेलियां विश्व प्रसिद्ध हैं? कहाँ की हवेलियां जो हैं वो विश्व में भी विख्यात हैं? तो देखिए जैसलमेर की जो सालम सिंह की हवेली है, नथमल की हवेली है और पटवों की हवेली हवेली है, ठीक है। जैसलमेर की सालम सिंह की हवेली, नथमल की हवेली और पटवों की हवेली, ये विश्व विख्यात है, विश्व में प्रसिद्ध है। बच्छावतों की हवेली किसके द्वारा निर्मित की गई? बच्छावतों की हवेली यह किसके द्वारा निर्मित की गई? तो यह कर्ण सिंह बच्छावत द्वारा निर्मित की गई। बीकानेर की मोहता मुंदड़ा रामपुरिया की हवेलियां किस पत्थर की बनी हुई है? बीकानेर की मोहता मुंदड़ा रामपुरा की हवेलियां जो है यह किस पत्थर की बनी हुई है? तो यह लाल पत्थर की बनी हुई है। तो ज्योग्राफी में ये चीज आपको आपने पढ़ी होगी, तो लाल पत्थर जो है वह कहाँ का फेमस है, किस जिले का फेमस है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है निम्न में से निर्माण कहाँ स्थित है? तो देखिए यहाँ क्वेश्चन जो है इस तरीके का है कि यहाँ पर कुछ छतरियां हैं, यह कहाँ कहाँ पर स्थित हैं ये आपको देखना है। तो मूसी महारानी की छतरी जो है वह अलवर जिले में स्थित है। मूसी महारानी की छतरी अलवर जिले में है। गोपाल सिंह की छतरी जो है वह करौली में है। गोपाल सिंह की छतरी कहाँ है? करौली जिले में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन देखिए 31 में ही चौरासी खंभों की छतरी जो है वह कहाँ स्थित है? तो यह बूंदी जिले में स्थित है। सेठों की छतरी, सेठों की छतरी जो है यह कहाँ है? रामगढ़ में। राव कल्याणमल की छतरी जो है वह है बीकानेर में, ठीक है। राव कल्याणमल की छतरी जो है वह कहाँ है? बीकानेर में। नेक्स्ट देखिए छतरी है ईश्वर सिंह की छतरी। ईश्वर सिंह की छतरी जो है वह कहाँ है? गैटोर में है। और जसवंत सिंह का धड़ा जो है, थड़ा वह कहाँ है? जोधपुर में, ठीक है। तो ये कहाँ कहाँ स्थित है छतरियां? मूसी महारानी की छतरी अलवर में है, गोपाल सिंह की छतरी करौली में है, चौरासी खंभों की छतरी बूंदी जिले में है, सेठों की छतरी रामगढ़ में, राव कल्याणमल की छतरी जो है वह बीकानेर में है, ईश्वर सिंह की छतरी गैटोर में है और जसवंत सिंह का थड़ा जो है वह कहाँ है? जोधपुर में, ठीक है। तो यहाँ जितनी भी छतरी थी इंपॉर्टेंट सभी यहाँ पर हैं, कोई भी छूटी नहीं है। नेक्स्ट चलिए थर्टी टू क्वेश्चन।
तो आज मैंने सोचा ये चैप्टर जो है वो काफी बड़ा हो गया है, आज ही इसे कंप्लीट कर लिया जाए, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर जो है वो हम कल रीडिंग करेंगे और उसके बाद हम उसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। क्वेश्चन 32 देखिए, जल संरक्षण संबंधी टांकों का निर्माण किस प्रकार के जल को संरक्षित करने हेतु किया जाता है? जल संरक्षण संबंधी टांकों का निर्माण किस प्रकार के जल को संरक्षित करने के लिए किया जाता है? तो यह वर्षा के जल को संरक्षित करने के लिए किया जाता है। आभानेरी की चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? आभानेरी की चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? तो यह बांदीकुई में स्थित है, ठीक है। कहते हैं कि बांदी या दासियों द्वारा बनवाई गई, इसीलिए नाम पड़ा बांदीकुई। तो आभानेरी की चांद बावड़ी जो है कहाँ स्थित है? बांदीकुई में। नेक्स्ट देखिए 34 क्वेश्चन, उदयपुर में त्रिमुखी बावड़ी का निर्माण किसके द्वारा किया गया? उदयपुर में त्रिमुखी बावड़ी का निर्माण किसके द्वारा किया गया? तो यह मेवाड़ के महाराणा राज सिंह की पत्नी रानी राम रसदे द्वारा इसका निर्माण किया गया। उदयपुर में त्रिमुखी बावड़ी का निर्माण जो है वह मेवाड़ के महाराणा राज सिंह की पत्नी रानी राम रसदे द्वारा किया गया। डूंगरपुर के पास स्थित प्रसिद्ध नौलखा बावड़ी किसने बनवाई? डूंगरपुर के पास में जो नौलखा बावड़ी है इसका निर्माण करवाया महारावल आसकरण की पत्नी प्रीमल देवी द्वारा, ठीक है। आसकरण की पत्नी प्रीमल देवी द्वारा डूंगरपुर में नौलखा बावड़ी का निर्माण करवाया गया। बूंदी में स्थित रानी जी की बावड़ी का निर्माण किस शासक ने करवाया? बूंदी में स्थित जो रानी जी की बावड़ी है इसका निर्माण करवाया बूंदी के ही शासक अनिरुद्ध की पत्नी नाथावत द्वारा। बूंदी के शासक अनिरुद्ध की पत्नी नाथावत द्वारा बूंदी में रानी जी की बावड़ी का निर्माण करवाया गया। तो ये था इस चैप्टर का अंतिम प्रश्न और आज आपका ये सिक्स चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो चुका है। काफी बड़ा था ये चैप्टर फर्स्ट चैप्टर की ही तरह। तो नेक्स्ट चैप्टर जो है वो हम सेवन चैप्टर क्वेश्चन आंसर जो है वो करेंगे, जिससे कि आपको थोड़ा बहुत याद भी यहाँ होता जाए। यहाँ मैं काम जो है वो बिल्कुल स्टार्ट किया है तो एंड तक हम पूरा करेंगे, ठीक है, बीच में बिल्कुल भी नहीं छोड़ा जाएगा। तो चलिए इसी तरीके से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.